नमस्कार, मैं advocate_naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल vidhan ka gyan पर। दोस्तों, आज के टॉपिक को आपने थंबनेल पर पढ़ा ही होगा, दहेज क्या है। आज हम इसके लीगल पहलू के साथ-साथ इसके सामाजिक पहलू पर भी चर्चा करेंगे। आज दहेज को एक बहुत ही निम्न कोटि का शब्द माना जाने लगा है। देश में हर साल लाखों केस दहेज के कारण से होते हैं। ये अलग बात है कि उनमें से कई केस झूठे भी होते हैं, लेकिन कुछ केस सच्चे भी होते हैं। लेकिन वास्तव में दहेज क्या है और किन परिस्थितियों में सामान और रुपयों के लेन देन को दहेज नहीं माना जाता है, इस पर बात करना बहुत ज़रूरी है। टॉपिक को शुरू करें उसके पहले हमेशा की तरह मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, ताकि नए आने वाले वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे। दोस्तों, दहेज के बारे में लीगल पहलू पर तो हम बात करेंगे ही, लेकिन पहले इसके सामाजिक पहलू को समझने की कोशिश करते हैं। दहेज कभी उतना ही पवित्र शब्द हुआ करता था जितना कि दान है। बेटी के पिता की एक भावना होती थी कि उसकी बेटी ससुराल में जाकर सुखी रहे, खुश रहे, इसलिए अपनी भावना के वशीभूत होकर पिता अपनी बेटी को शादी के समय कुछ सामान या नकदी दहेज के रूप में देता था। हमारे शास्त्रों में भी दहेज को उचित माना गया था और ये मान्यता थी कि हर पिता को अपनी क्षमता और इच्छा के अनुसार लड़की की शादी के समय उसे दहेज देना चाहिए। हाँ, इतना ज़रूर है कि उस समय दहेज की मांग करने जैसा कुछ नहीं होता था। जो भी दहेज दिया जाता था वो पिता अपनी क्षमता और इच्छा के अनुसार ही देता था। समय बदला और समय के साथ-साथ लड़के वाले दहेज को अपना अधिकार मानने लगे। कुछ लोगों में लालच बढ़ा तो दहेज के रूप में अलग-अलग सामान की, नकदी की, ज्वेलरी की मांग की जाने लगी और इसी कारण से दहेज ने एक सामाजिक बुराई का रूप ले लिया। दहेज की मांग के कारण से लड़कियों को उनके ससुराल में तंग परेशान किया जाने लगा, तो इस समस्या के से निजात पाने के लिए अलग-अलग कानून भी बनाए जाने की ज़रूरत पड़ी ताकि लड़कियों को उनके ससुराल में इस टाइप की प्रताड़ना से बचाया जा सके। उस समय महिलाओं को अबला माना जाता था, इसलिए कानून के जरिए उन्हें प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत भी थी। फिर दहेज से संबंधित कानूनों का दुरुपयोग शुरू हो गया और काफ़ी महिलाओं ने इसे एक वेपन के रूप में यूज करना शुरू कर दिया। आज हालात ये हैं कि दहेज से संबंधित ज़्यादातर मामले झूठे आ रहे हैं। पति पत्नी में आपस में या लड़की का उसके ससुराल वालों के साथ कोई भी विवाद होता है तो सबसे पहले दहेज मांगने का आरोप तो लगाया ही जाता है। अब बात करते हैं कि कानून के अनुसार दहेज क्या है। दहेज की परिभाषा सबसे पहले dowry prohibition act 1961 में दी गई, जिसके अनुसार दहेज के अंतर्गत कोई भी ऐसी संपत्ति या मूल्यवान प्रतिभूति आती है जो किसी शादी के समय, शादी के पहले या शादी के बाद में शादी के एक पक्षकार ने दूसरे पक्षकार को दी है, या फिर शादी के एक पक्षकार के माता-पिता ने दूसरे पक्षकार को या फिर उनके किन्हीं रिश्तेदारों को दी है। लेकिन मुस्लिम में जो मेहर होता है उसे दहेज की संज्ञा में नहीं माना गया है, क्योंकि वो मुस्लिम महिलाओं का एक अधिकार होता है। दहेज की जो परिभाषा dowry प्रोहिबिशन एक्ट में दी गई है उसका स्कोप काफ़ी व्यापक रखा गया है, लेकिन सार रूप में अगर बात करें तो किसी शादी के निमित्त या शादी के पर्पज से कोई गिफ्ट, कोई प्रॉपर्टी या कोई प्रतिभूति एक पक्षकार दूसरे पक्षकार को या फिर एक पक्षकार के माता-पिता दूसरे पक्षकार को या उनके किन्हीं रिश्तेदारों को देते हैं तो उसे दहेज माना जाएगा। दहेज से संबंधित सारी चीज़ें ज़रूरी नहीं है कि शादी के पक्षकार यानी लड़के को ही दी गई हों। लड़के के माता-पिता के कहने पे या लड़के के कहने पे उनके रिश्तेदारों को जो गिफ्ट दिए गए हैं उनको भी दहेज की श्रेणी में माना गया है। दोस्तों, इस परिभाषा पर गौर करें तो ये ज़रूरी नहीं है कि दहेज लड़की वालों की तरफ से लड़के वालों को ही दिया गया हो, दहेज दोनों तरफ से हो सकता है। जैसा कि आजकल सामने कई मामलों में आ भी रहा है कि लड़की वालों की ये डिमांड होती है कि हम रिश्ता तो पक्का कर देंगे, लेकिन हमारी लड़की के नाम से अमुक जायदाद नाम करवा दीजिए। जो भी स्थिति हो, दहेज चाहे लड़के वालों की तरफ से लिया गया हो या लड़की वालों की तरफ से लिया गया हो, दहेज लेना और देना हर परिस्थिति में अपराध माना जाएगा। दोस्तों, काफ़ी बार ऐसा होता है कि कोई काम शुरू करने के लिए, व्यापार करने के लिए या कोई हायर एजुकेशन के लिए हमें अपने रिश्तेदारों की सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है, तो उस टाइम काफ़ी लोग अपने ससुराल वालों से भी सपोर्ट लेते हैं। यहाँ सवाल ये उठता है कि क्या फाइनेंशियल सपोर्ट लेना भी दहेज की कैटेगरी में आएगा? इस संबंध में 2007 में सुप्रीम कोर्ट ने Appa Saheb versus state of Maharashtra के मामले में अपना मत दिया था कि अगर फाइनेंशियल सपोर्ट के रूप में कोई रुपए लिए दिए जाते हैं तो उसको दहेज नहीं माना जा सकता। लेकिन इस मत का दुरुपयोग काफ़ी लोग करने लगे और काफ़ी परिवारों ने तो लड़के की हायर एजुकेशन के लिए या उसको काम व्यापार करवा कर देने के लिए फाइनेंशियल हेल्प लेने का अपना अधिकार समझ लिया और वो फाइनेंशियल हेल्प के रूप में लड़की वालों के परिवार से रकम मांगने लगे। और ऐसे मामले कोर्ट में आने पर कोर्ट में भी ये प्ली ली जाने लगी कि सुप्रीम कोर्ट के अनुसार फाइनेंशियल सपोर्ट लेना दहेज की कैटेगरी में नहीं आता। तो सुप्रीम कोर्ट ने ही 2015 में Rajendra Singh versus state of Punjab के मामले में अपने पहले के मत को खारिज किया और तीन जजेस की बेंच ने ये मत दिया कि कोई वस्तु, सामान या फाइनेंशियल सपोर्ट भले ही किसी भी रूप में मांगा गया हो, उसे दहेज माना जाना चाहिए। और कुछ समय पहले दिसंबर 2019 में भी जस्टिस दीपक गुप्ता और जस्टिस अनिरुद्ध बोस की बेंच ने ये निर्णय दिया है कि लड़की वालों के परिवार से किसी भी तरह की मांग, भले ही वो फाइनेंशियल सपोर्ट के रूप में ही क्यों ना हो, उसे दहेज की श्रेणी में ही माना जाएगा। तो भले ही इस बारे में 2007 में सुप्रीम कोर्ट का कोई भी मत रहा हो, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने खुद ने ही इस स्थिति को 2015 और 2019 में एकदम स्पष्ट कर दिया है। दोस्तों, उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। इसके अलावा भी आपके कोई सवाल हो या आप अपने किसी मामले में मुझसे राय लेना चाहते हो तो स्क्रीन पर ऊपर दिखाए गए नंबरों पर फ़ोन करके या WhatsApp करके कॉल बुक करवा सकते हैं। ऐसी ही लीगल जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।